हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। CPNET 2020 का फॉर्म आज से भरा जा रहा है, तो हमने सोचा क्यों ना हम बायोलॉजी के सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप सभी के सामने लेकर आए जो कि पूछे जा सकते हैं। गाइस, ऐसे क्वेश्चन 95% चांसेस हैं पूछे जाएंगे और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन देखना एग्जाम में भी आएंगे, क्योंकि पिछली बार भी आए थे इस तरीके से। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, और लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कीजिए पहले। तो गाइस आप सभी को बता दें आप हमारा क्वेश्चन सेट भी खरीद सकते हैं, ठीक है। डेढ़ डेढ़ सौ क्वेश्चन के सेट है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साढ़े छः सौ रुपये में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के बहुत सारे क्वेश्चन पा सकते हैं जो कि 95% चांसेस से पूछे जाएंगे। और हाँ, अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया, ज्वाइन करिए, टेलीग्राम डाउनलोड कर लीजिए, सर्च कीजिए नर्सिंग पॉइंट, हमारा चैनल मिल जाएगा, जाके जुड़ जाइए। यहाँ पे आप हमसे बात भी कर सकते हैं और क्वेश्चन सेट वगैरह खरीद भी सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन, जीव विज्ञान के पिता किसे कहा जाता है? चार्ल्स डार्विन, लीनियस, अरस्तु, मेंडल। तो गाइस इसका सही जवाब है अरस्तु, यानी एरिस्टोटल को कहा जाता है फादर ऑफ बायोलॉजी, ठीक है। तो ये बहुत इजी सा क्वेश्चन है। ऐसे ही हमने ये क्वेश्चन जो उठाया है गाइस वो तकरीबन हंड्रेड क्वेश्चन का सेट है जो कि आप लोगों के लिए बनाया था, उसी में से मैं बीस आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे जीवन का भौतिक आधार है जीन, कोशिका, माइटोकॉन्ड्रिया, जीव द्रव्य। तो इसका सही जवाब क्या है? जीव द्रव्य, ठीक है। ऑर्गेनिज्म जो कि फिजिकल बेसिस है जीवन का भौतिक आधार, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप देखिए, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। हमने ये क्वेश्चन उठाया गया, फिर से बता दूं, हंड्रेड क्वेश्चन के सेट से उठाया। हमारे पास ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन के सेट हैं, आप हमसे खरीद सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया और स्क्रीन पे फ्लैश भी कर रहा होगा। सर्वप्रथम कोशिका का पता किसने लगाया था? इसका तो बड़ा इजी आंसर है, रॉबर्ट हुक, ठीक है। बी वाला ऑप्शन देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कीजिए, एक बार बस देख लेंगे याद हो जाएगा। बहुत ईजी इजी क्वेश्चन है। अगर आप बायोलॉजी अच्छे से कभी पढ़े हो तो आप डेफिनेटली जितने क्वेश्चन हैं, यानी फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके आसपास, तो आप पूरे को पूरे सही करके आओगे, ठीक है। तो चलिए आगे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कोशिका का शक्ति केंद्र किसे कहा जाता है? तो बिल्कुल माइटोकॉन्ड्रिया को ही कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का शक्ति केंद्र कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला इसका बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कौन सी संरचना प्लांट सेल को एनिमल सेल से विभेदित करती है? तो उसका एग्जाम्पल क्या है? Cell wall, chlorophyll, centriole, all of this. तो ये सारे के सारे प्लांट सेल में पाए जाते हैं लेकिन एनिमल सेल में नहीं पाए जाते। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है गाइस, डेफिनेटली आप इसको सही करके आओगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं गाइस, जो कि किस कोशिकांग को आत्महत्या का थैली कहा जाता है? तो बिल्कुल लाइसोसोम कहा जाता है। लाइसोसोम को बोलते हैं ना इंग्लिश में सुसाइडल बैग ऑफ सेल, ठीक है। तो लाइसोसोम को ही आत्महत्या के थैली कहा जाता है, ठीक है। ये बॉडी के जितने भी बेकार सेल होते हैं या जो हमारे हमारे बॉडी को हार्मफुल पहुंचा सकते हैं उनको मार देता है, और कभी-कभी खुद के सेल को खा जाता है तो उसे ऑटोफेगी कहते हैं, ठीक है। डीएनए को द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया था? तो उसका आंसर है वाटसन एंड क्रिक, ठीक है। बहुत सारे ऑप्शन है, Schleiden Schwann, Robert Hooke, Gregor Mendel. तो ये रॉबर्ट हुक सेल थे, स्लाइडन स्वान भी सेल से रिलेटेड हैं, ग्रेगर मेंडल मतलब उन्होंने फैक्टर बोला था, उन्होंने डीएनए का पता नहीं लगा पाया था, तो पता असली लगाया था वाटसन एंड क्रिक ने।
जो कि विल्किंस एंड फ्रैंकलिन के एक्सपेरिमेंट के बेसिस से पता किया था। डीएनए का प्रमुख कार्य क्या है? प्रोटीन संश्लेषण, कोशिका श्वसन, कोशिका परिवहन, अनुवंशिक क्रिया का संचालन। तो क्या है? अनुवंशिक क्रियाओं का संचालन, पूरे बॉडी की जो प्रक्रिया होती है वो संचालित करती है डीएनए, ठीक है। तो ये अच्छे क्वेश्चन है गाइस। आरएनए पाया जाता है कोशिका भित्ति में, माइटोकॉन्ड्रिया में, कोशिका द्रव्य में, राइबोसोम में। तो इसका सही जवाब क्या है? कोशिका द्रव्य में, राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो आरएनए पाया जाता है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है गाइस, ठीक है। हमारा आप जो question bank है खरीद सकते हैं, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट सेक्शन में भी दिया गया है, तो आप खरीद सकते हैं। जल्दी से जाइए, पेमेंट कीजिए और खरीदिए, क्योंकि समय बहुत कम है, सात तारीख को परीक्षा है। फादर ऑफ जेनेटिक्स यानी अनुवंशिकी के पिता किसे कहा जाता है? तो बिल्कुल मेंडल कहा जाता है। मॉडर्न में बैटसन, अगर अगर मॉडर्न पूछ दिया तो बैटसन वहाँ पे आप जवाब दोगे, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे ही लिख दिया तो आप ग्रेगर जॉन मेंडल को ही चूज करोगे, ठीक है। यहाँ पे एरिस्टोटल को नहीं है कहा जाता है, ठीक है। मनुष्य में क्रोमोसोम यानी गुणसूत्रों की कुल संख्या कितनी होती है? तो गाइस आपको पता है छियालीस, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, एकदम क्लास एट नाइन्थ में पढ़ाया जाता है कि क्रोमोसोम की संख्या मनुष्य में कितनी पाई जाती है, तो फोर्टी सिक्स है। तो बड़ा इजी सा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मनुष्य में होने वाले अनुवंशिक रोग कौन से हैं? Blindness, haemophilia, Turner syndrome, A C, ये सभी, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ये सभी डी, क्योंकि ब्लाइंडनेस भी जेनेटिक बीमारी है, हेमोफीलिया भी जेनेटिक बीमारी है, टर्नर सिंड्रोम जानते ही हो मोनोसोमी की वजह से होता है। मोनोसोमी मतलब क्रोमोसोम जैसे एक्स एक्स है तो एक जीरो हो जाएगा, एक्स जीरो। लड़का पैदा होगा X Y Y Y X Y triple X, क्या है? बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, एक्स वाई गुणसूत्र होंगे। तो ये बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, बस आपको इसी क्वेश्चन को रिवाइज करना है। मैं पढ़ाने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि बस आप क्वेश्चन है रिवाइज कर लीजिए, मेरे से सेट खरीद लीजिए क्वेश्चन का और रिवाइज करते रहिए। बहुत ईजी से क्वेश्चन है। हेमोफीलिया रोग से ग्रस्त व्यक्ति में लक्षण दिखाई जाते हैं, आयरन की कमी, रक्त का बहना बंद नहीं होता, रक्त बनता ही नहीं, रक्त में श्वेत कण मृत हो जाते हैं, तो रक्त का बहना बंद नहीं होता, इसी को हेमोफीलिया कहते हैं। सोचो कितनी ईजी से क्वेश्चन है। मैं तो यही कहूँगा कि आप रिवाइज करिए, क्वेश्चन सेट खरीद कर आप निश्चित है अच्छे नंबर पाओगे, ठीक है। जीन के बारे में कौन सा कथन सत्य है? यह डीएनए की एक क्रियात्मक इकाई है, यह अनुवंशिकी की इकाई है, यह गुण गुणसूत्र पर उपस्थित रहता है, उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल डी, उपरोक्त सभी डीएनए में पाया जाता है, ठीक है। जीन का ये अनुवंशिकी का इकाई है, ठीक है, ये गुणसूत्र पर उपस्थित रहता है, बिल्कुल। जीन का कृत्रिम संश्लेषण किसने किया था? जगदीश चंद्र बोस, जो कि नहीं है, वाटसन नहीं, रॉबर्ट ब्राउन, रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस का खोजा था, हरविंद खुराना बचे ऑप्शन, तो हरविंद खुराना सबसे सही। अगर नहीं भी पता है तो आपको, अगर तीन पता है तो एक ऑटोमेटिकली सही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हरगोविंद खुराना कृत्रिम संश्लेषण।
अनुवंशिक जेनेटिक प्लांट चॉइस सभी प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया था? मटर, डहलिया, मस्टर्ड वीट। तो बड़ा फेमस है मटर जो है वो मेंडल ने ही उस पर एक्सपेरिमेंट किया था। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये, इसका आंसर होगा मटर। ठीक है, याद कर लीजिए आप लोग। ठीक है, चलते हैं उन्नीसवें क्वेश्चन की तरफ, सत्रहवें क्वेश्चन की तरफ, सॉरी उल्टा हो गया, अठारहवें क्वेश्चन। प्राकृतिक चयन के सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल सिलेक्शन किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने दिया था, लैमार्क ने दिया था, लेकिन उन्होंने principle of acquire character, inheritance and acquire character दिया था। अरस्तु नहीं, और हरगोविंद खुराना इससे रिलेटेड मैटर से रिलेटेड ही नहीं थे। ठीक है, एक वर्णांध व्यक्ति, सॉरी बोले नहीं आ रहा है, कलर ब्लाइंडनेस में किस रंग की पहचान नहीं होती? लाल पीला, हरा पीला, लाल व नीला, लाल हरा। तो उसका आंसर होगा डी। तो जो वर्णांध व्यक्ति होता है उसमें लाल व हरा होगा इसका आंसर। ठीक है, चलते हैं आखिरी क्वेश्चन की तरफ गाइस, जो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, किस संघ के जंतुओं को जीव द्रव्य के स्तर पर गठित जंतु कहा जाता है? प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, आर्थ्रोपोडा। तो बिल्कुल प्रोटोजोआ, क्योंकि ये प्रोटोप्लाज्म के बेसिस पर होता है, प्रो से प्रोटोजोआ, प्रो से प्रोटोप्लाज्म। ठीक है, तो गाइस ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको हमारे क्वेश्चन सेट खरीदना है तो खरीद लीजिए। Thank you so much इस वीडियो को पूरा देखने के लिए।